हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ किटकैट Custard ice cream. ये आइसक्रीम आपको बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगेगा जब आप इसे घर पे बनाएंगे। वैसे भी सिचुएशन बाहर का कुछ ऐसा है कि हम बाहर जाके कुछ चीज़ खा नहीं सकते और ना ही हमें खानी चाहिए इस समय। तो घर पे आइसक्रीम बनाइए और मज़ा लीजिए। इसे बनाना बिल्कुल आसान है। तो चलिए जल्दी से इसकी रेसिपी देख लेते हैं। Let's cook. तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए कस्टर्ड पाउडर। ये वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर है और इसे मैं ले रही हूँ दो चम्मच। अब हम लेंगे दूध और इसे अच्छी तरह से हम घोल लेंगे। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि हमें कस्टर्ड और दूध को अच्छी तरह से घोलना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रहें। और दूध यहाँ पर लगभग मैंने आधा कप यूज़ किया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ मैंने ले लिया एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक गिलास दूध। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच चीनी। उसके बाद डालेंगे हमने जो बैटर तैयार किया था कस्टर्ड और दूध का, वो मैं इसमें डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इस आइसक्रीम को किसी भी दूध से बना सकते हैं। आप इससे गाय के दूध से बना सकते हैं, भैंस के दूध से बना सकते हैं और पैकेट वाले दूध से भी इसे बना सकते हैं। अगर आपके पास भैंस का दूध है तो ये बहुत ही अच्छा है, तब आपके आइसक्रीम और भी टेस्टी बनेंगे। तो देखिए हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। हमें इसकी बिल्कुल गाढ़ी कंसिस्टेंसी चाहिए। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी जब तक ना हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है। ये देखिए कितनी कितना पतला था हमारा बैटर और अब कितना गाढ़ा हो गया है। इसे करने में हमें मुश्किल से चार से पाँच मिनट लगे। तो लीजिए अब गैस का फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे मैं निकाल रही हूँ एक बोल में। बोल में निकालने के बाद हम इसे कम्प्लीटली ठंडा करेंगे। अगर हम इसे गरम-गरम यूज़ कर लेंगे तो ये हमें अच्छा फ्लेवर नहीं देगा। तो इसे कम्प्लीटली ठंडा कर ले, चाहे तो फ्रीजर में रख दे, चाहे तो फ्रिज में रख दे, चाहे तो पंखे के नीचे रख दे, कहीं भी रख के हमें इसे कम्प्लीटली ठंडा करना है। तो ये देखिए मैंने इसे फ्रीज़र में रख दिया था और ये कम्प्लीटली ठंडा हो गया है। अब एक फोक के मदद से इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। अब मैंने यहाँ पर लिया है whipping cream. ये वही whipping cream है जो हम केक बनाने में यूज़ करते हैं और इसे मैंने घर पे बनाया विदाउट इलेक्ट्रिक बीटर का। कैसे बनाया है इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है, आप वो वीडियो जाके वहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने लिया एक कटोरी whipping cream और इसे मैं डाल रही हूँ वही बोल में जिसमें कस्टर्ड का मिश्रण है। अब एक लेंगे इस तरह का हैंड विस्कर और इसे हम अच्छी तरह से फेंटेंगे। ये देखिए अच्छी तरह से हमें फेंटना है, जिस तरह से हम दही फेंटते हैं हम वो टेक्निक भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए whipping cream और कस्टर्ड अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो मेरे पास है कुछ अब ड्राई फ्रूट्स। यहाँ मैंने काले किशमिश लिए हैं, काजू लिया है, बादाम लिया है। आप अपने हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं और नहीं तो आप इसे बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बना सकते हैं। तो इसे भी डाल कर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने लिया एक प्लास्टिक का कंटेनर। आप यहाँ पर कोई भी कंटेनर यूज़ कर सकते हैं, बस ध्यान रखें उसमें अच्छी तरह से ढक्कन लगा होना चाहिए।
और इस प्लास्टिक के कंटेनर में मैं डाल रही हूँ अपना आइसक्रीम का बैटर और इसे पूरा डालने के बाद हम इसे फैला देंगे ताकि ये अच्छी शेप में रहे। अब इसमें लगा देंगे ढक्कन और इसे हम करीब आठ घंटे तक फ्रीज़र में रखेंगे। या तो आप आठ घंटे रखिए या तो आप बारह घंटे रखिए, ये आपके फ्रिज पे डिपेंड करता है वो कितना जल्दी ये आइसक्रीम को जमाता है। बस ध्यान रखें कि आइसक्रीम आपका पूरी तरह से जमना चाहिए। तो मिलते हैं इसे जमने के बाद। तो आइसक्रीम हमारा जम गया है, चलिए ढक्कन हटाते हैं। ये देखिए कितना सुंदर, कितना अच्छा हमारा आइसक्रीम लग रहा है। तो ये जैसा कि मैंने कहा था कि हम इसे विदाउट आइसक्रीम स्कूप का बनाएंगे या इसे निकालेंगे, तो मैंने इस तरह का यहाँ कलछी लिया है जो सभी के घर में अवेलेबल रहते हैं। आप उस कलछी से भी इससे आइसक्रीम आसानी से निकाल सकते हैं। मैंने इसे ग्लास में निकाल रही हूँ, आप चाहे तो कटोरी में निकाल लें। तो ये देखिए कितना सुंदर और कितना टेम्पटिंग हमारा ये आइसक्रीम लग रहा है। अब मैं इसे डेकोरेट कर रही हूँ कुछ ड्राई। यहाँ पर मैंने वापस से काले किशमिश, वही काजू, बादाम और पिस्ता लिया है। आप चाहे तो अपने हिसाब से कोई भी यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। देखा आपने बिना आइसक्रीम स्कूप के भी हम ग्लास में या कटोरी में कितने अच्छी तरह से आइसक्रीम को निकाल सकते हैं। फ्रूट से, कुछ टूटी फ्रूटी से, और लास्ट में इसमें लगा रही हूँ किटकैट। तो आपका किटकैट Custard ice cream घर पर बनकर बिल्कुल तैयार है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ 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 बाहर का चीज़ें अभी नहीं खाएं, क्योंकि बाहर का सिचुएशन अभी बिल्कुल सही नहीं है। घर पर रहे, सुरक्षित रहे। फूड हमारी रेसिपीज़ को फॉलो करके आप घर पे कुछ भी बना सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली बार फिर इसी तरह कुछ रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।